दूस्तो, कैसे हुई थी पांडवों की मृत्यू और उन्हें सर्ग की जगा क्यों मिला था नर्क। जाने, दूस्तो, महाभारत युद्यू में एक तरफ जहां धर्म का पालन करने वाले पांडव थी, तो भही दूस्ती और धर्मी की रहा पर चलने वाले दुर्यूदन खड़ा था, महाभारत के युद्यू में पांडवों ने कौर्वों को परास्त कर दिया, लेकिन कैब जा जानते हैं, क्या खिर पांडवों को कौन सी गलती की वज़े से नर्ग मिला था, दूस्तो, महाभारत युद्यू के बाद, युद्यू स्वर्ग की यात्रा पर जाने का निन्ना लिया, युद्यू ने सारा राजपाद अपने परपोत्र परिक्षित को सौब दिया, और न पांडव, द्रौपदी और एक कुत्ता भी उन्हें सर्गलों के आत्रा में चल रहा था, लेकिन दुर्भागे वश, तरीकी से रास्ते में वे द्रौपदी और पांडव, एक एकरती के गिरते गए और उनकी मौत हो गई, ग्रंथे के अनुसार सबसे पहले द्रौपदी की मौत हुई, क्योंकि वह अपने अन्य पतियों के तुल्ला में अरजुन को सबसे अधिक प्रेम करती थी, थोड़ी दिर बाद सहदेव भी गिर पड़े, तब भीम ने पूछा सहदेव क्यों गिरा, तब युदिश्टिर ने कहा कि सहदेव बुद्धी पर काफी घमंड करत था, कुछ दिर बाद नकुल भी गिर पड़े, तब युदिश्टिर बोले कि नकुल को अपने रूप पर बहुत अभिमान था, इस लाज उसकी कहा गती हुई है, इसी तरह अरजुन अपने पराक्रम के अभिमान के कारण गिर पड़े, और उनकी मृत्ति हो गई, भीम भी गिर पड़े, भीम ने गिरते वक्ति उदिश्टिर से इसका कारण पूछा तो उन्होंने बताया, कि तुम खाते बहुत थे, और अपने बल का जूटा प्रदोशन करते थे, इसलिए आज तुमारी ऐसी गती हुई है, अंत में उदिश्टिर के लिए स्वर्ग के दार खु हो गए, फिर दिश्टिर सर शरीर सर्ग चले गए, दोस्तों ये वीड़ा पर कैसी लगी, हमें कमेंट बॉक्स से बताना मत भूलेगा, धन्यवाद